Hello and welcome to Dangal film जब से ख़त्म हुई है तभी से दंगल फिल्म के डायरेक्टर नितेश तिवारी के लिए कहा जा रहा है कि वो एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। ये प्रोजेक्ट है रामायण और इस फिल्म के बारे में कई बातें सामने आई है, फिल्म के बजट को लेकर, फिल्म की स्टार कास्ट को लेकर। लेकिन अब इस फिल्म के बारे में कंफर्म न्यूज़ आई है खुद नितेश तिवारी की तरफ से। रामनवमी के मौके पर उन्होंने अपनी फिल्म रामायण के बारे में डिटेल में बात की। उन्होंने बताया क्या होगा फिल्म का बजट, क्या होगी फिल्म की कहानी और क्या होगी इस फिल्म की स्टार कास्ट। यही मैं आपको बताती हूँ बॉलीवुड राइट now में। नितेश तिवारी ने जब से दंगल फिल्म बनाई है, इस मास्टरपीस के बाद लोगों की एक्सपेक्टेशन इनसे बहुत हाई है और अब ये काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट रामायण पर। नितेश तिवारी ने बताया कि इस प्रोजेक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं प्रोड्यूसर मधु मोंटेना। साथ ही इस फिल्म पर उनकी रिसर्च टीम पिछले तीन सालों से काम कर रही है, क्योंकि ये टॉपिक ही ऐसा है जिसके 300 से भी ज़्यादा वर्जन्स इस मार्केट में है। जिन जिन लोगों ने रामायण पर कहानियां लिखी है उन्होंने अपने अपने एंगल से लिखी है। किसी ने अपनी कहानी में रावण को बहुत ज़्यादा क्रूर बताया है तो किसी ने सीता के एंगल से इस कहानी को बनाई है। यही कारण है कि नितेश तिवारी की टीम ने पिछले तीन सालों में 300 से ज़्यादा रामायण के वर्जन्स पढ़ लिए हैं और अब वो अपना फाइनल वर्जन तैयार कर रहे हैं। वो कहते हैं कि इनकी कहानी का बेस महर्षि वाल्मीकि की कहानी से ज़्यादा अलग नहीं होगा, बेस उसी को रखा जाएगा। साथ ही नितेश तिवारी ने ये भी बताया कि रामायण जैसी फिल्म को बनाने के लिए बहुत ही शानदार वीएफएक्स की ज़रूरत है, जिस पर उनकी टीम ने काम करना भी शुरू कर दिया है। किस तरह के डेविल्स होंगे, तीर किस तरह से अपनी शेप लेंगे, साथ ही जब भी श्राप दिया जाएगा तो वो किस तरह से दिया जाएगा, इन सब विजुअल्स पर और क्रिएटिविटी पर काम होना शुरू हो गया है। अब बात करते हैं इस फिल्म के बजट की। तो बॉलीवुड की आम फिल्में जहां 100-200 करोड़ में बन रही हैं, वहीं रामायण जैसी फिल्म के लिए कम से कम 400 करोड़ तो लगेंगे ही। इसीलिए नितेश तिवारी की इस फिल्म का फिलहाल के लिए बजट तो 400 करोड़ है, लेकिन ये बजट आगे चलकर बढ़ भी सकता है, डिपेंड करता है स्टोरी किस तरह से जाती है। नितेश तिवारी बताते हैं कि इस फिल्म पर उन्हें इस साल के सेकेंड हाफ में काम शुरू करना था, लेकिन अब लॉकडाउन के कारण हो सकता है कि ये फिल्म थोड़ी सी आगे टल जाए।
और अब बात करते हैं इस फिल्म के स्टार कास्ट के लिए। वेल, कई लोगों ने कहा कि आमिर खान इस फिल्म में नजर आएंगे, किसी ने कहा अक्षय कुमार इस फिल्म में नजर आएंगे, लेकिन अगर बात करें रिलायबल सोर्सेज की तो उन्होंने कहा है कि इस फिल्म में ऋतिक रोशन राम के रोल में नजर आएंगे, वहीं दीपिका पादुकोण इस फिल्म में सीता के रोल में नजर आएंगी। वेल, अगर ऐसा होता है तो हमारी ऑडियंस को एक नई जोड़ी देखने को मिलेगी और वाकई में ऋतिक रोशन भी बहुत माहिर एक्टर है और दीपिका पादुकोण तो ऑलरेडी इस तरह के किरदार निभा चुकी है, तो उन्हें भी इस तरह के सीरियस रोल्स निभाने में माहिरियत हासिल है। तो कुछ इस तरह से तैयारी हो रही है फिल्म रामायण को बनाने की। वेल, आपको क्या लगता है, राम और सीता के रोल के लिए ऋतिक और दीपिका परफेक्ट है या और कोई एक्टर होने चाहिए? और अगर और कोई एक्टर होने चाहिए तो वो कौन होने चाहिए, ये जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। बॉलीवुड राइट now में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की लेटेस्ट खबर के साथ। सब्सक्राइब करें।